कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात 45 अंश के त्रिकोणमितीय अनुपात। हम दो विशेष कोणों को देखेंगे 45 अंश 45 अंश से 90 अंश के त्रिकोण एवं 30 अंश 60 अंश से 90 अंश का त्रिकोण। ये त्रिकोण हमें सरलता से विशेष कोणों जैसे 45 अंश, 30 अंश एवं 60 अंश के त्रिकोणमितीय फलन ज्ञात करने देंगे। 45, 45 से 90 अंश के त्रिकोण के भुजाओं की लंबाई परस्पर समान है क्योंकि उनके संबंधित कोण समान हैं। यदि हम प्रत्येक भुजा की लंबाई को एक मान लें तो हम पाएंगे कि पाइथागोरस सिद्धांत के अनुसार कर्ण वर्गमूल दो होता है। एक समकोणीय त्रिकोण के भुजाओं के अनुपात के रूप में त्रिकोणमितीय फलनों की परिभाषा के उपयोग के द्वारा हम एक 45 अंश के कोण के सभी छह त्रिकोणमितीय फलनों की सूची दर्शाए अनुसार बना सकते हैं। 30 अंश एवं 60 अंश के त्रिकोणमितीय अनुपात। 30 अंश 60 अंश से 90 अंश त्रिकोणों के लिए हम एक समबाहु त्रिकोण 60 अंश के तीन कोणों वाला एक त्रिकोण जिसमें तीन एक समान भुजाएं निश्चित होती हैं। फिर एक समकोणीय त्रिकोण के भुजाओं के अनुपात के रूप में त्रिकोणमितीय फलनों के परिभाषा का उपयोग के द्वारा हम 30 अंश कोण एवं 60 अंश कोण के सभी त्रिकोणमितीय फलनों की सूची दर्शाए अनुसार बना सकते हैं। शून्य अंश एवं 90 अंश के त्रिकोणमितीय अनुपात। फिर एक समकोणीय त्रिकोण के भुजाओं के अनुपात के रूप में त्रिकोणमितीय फलनों के परिभाषा का उपयोग के द्वारा हम शून्य अंश कोण एवं 90 अंश कोण के सभी त्रिकोणमितीय फलनों की सूची दर्शाए अनुसार बना सकते हैं। हम परिभाषित करते हैं। साइन शून्य अंश बराबर शून्य, कॉस शून्य अंश बराबर एक, टेन शून्य अंश बराबर साइन शून्य अंश बटा कॉस शून्य अंश बराबर शून्य, कॉट शून्य अंश बराबर एक बटा टेन शून्य अंश जो कि अपरिभाषित के बराबर है। सेक शून्य अंश बराबर एक बटा कॉस शून्य अंश बराबर एक एवं कोसेक शून्य अंश बराबर एक बटा साइन शून्य अंश जो कि फिर अपरिभाषित है। इसी प्रकार साइन नब्बे अंश बराबर एक एवं कॉस नब्बे अंश बराबर शून्य। अब हम इन सभी मानों को दर्शाए अनुसार सारणीबद्ध रूप से प्रस्तुत कर सकते हैं।